2023 का कैलेंडर बहुत बॉलीवुड के लिए एकदम जबरदस्त रहा है। कमबैक पे कमबैक ऐसा जिसको गिनते गिनते बॉक्स ऑफिस का कैलकुलेटर भी फेल हो गया, लेकिन एक नाम ऐसा है जिसने बॉलीवुड को हमेशा से सबसे ज्यादा तंग किया है और 2023 में भी इस नाम से पीछा छुड़ाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। prabhas का बाहुबली वो जिनकी मूवीज की क्वालिटी बीच में थोड़ा डाउनफॉल जरूर गई, लेकिन सलाह के साथ इन्होंने बता दिया कि बॉक्स ऑफिस का असली पापा कौन है। छह दिन में पाँच अरब वर्ल्ड वाइड, ऐसा नंबर जिसमें ना जाने कितनी फिल्मों का लाइफटाइम बिजनेस एक साथ जोड़कर भी prabhas को क्रॉस करना असंभव होगा। चलो 2023 तो गया, tata bye bye good bye खत्म, लेकिन 2024 में भी बॉलीवुड को prabhas के सामने सर झुकाना पड़ेगा, वो भी दो बार। जी हाँ, दो मूवीज की अपडेट 171 ही दिन में माने prabhas फैंस और इंडियन सिनेमा का बॉक्स ऑफिस उत्सव की तैयारी करने निकल पड़े हैं। गुड न्यूज़ बहुत हो गया। मार्च 2024 में prabhas एकदम हटके बिल्कुल नए अवतार में नजर आएंगे, वो भी फैमिली एंटरटेनर फिल्म के साथ जिसका सब्जेक्ट हॉरर कॉमेडी बताया गया है। सिर्फ दो हफ्ते बाद 1415 जनवरी को फिल्म का छोटा सा अनाउंसमेंट वीडियो आएगा और फाइनली रिलीज डेट भी क्लियर हो जाएगी। लेकिन जो दूसरी फिल्म है बॉस, वो सिर्फ prabhas नहीं पूरे इंडियन सिनेमा के लिए गेम चेंजर साबित हो सकती है। एक तो पहले से ही इस फिल्म ने हमें हॉलीवुड के इंटरनेशनल इवेंट पे डीसी मार्वल के साथ ले जाकर खड़ा कर दिया था, लेकिन अब बारी ऑडियंस का दिल जीतने की है जिसकी शुरुआत ऑलरेडी हो चुकी है। सर कल्कि 289880 जैसा भारी भरकम फिल्म का नाम सुनने में लग रहा है, उससे कहीं ज्यादा बड़ा इम्पैक्ट होने वाला है। इसका इंडियन सिनेमा के पास प्रेजेंट और फ्यूचर पे रावण याद है जब ये फिल्म 12 साल पीछे रिलीज हुई ना पलिक इसके लिए एक्चुअली बिल्कुल रेडी नहीं थी, लेकिन आज लोग इसकी तारीफ करते नहीं थकते। कुछ वैसा ही कारनामा prabhas करने वाले हैं। अब प्रोजेक्ट के उस कल्कि के साथ जो आज तक इंडियन सिनेमा में बनने वाली सबसे महंगी फिल्म हो सकती है। यस आर आर का रिकॉर्ड टूट जाएगा। ऑलमोस्ट 6 अरब खर्च करके ऐसा सिनेमा बनाया जा रहा है जो ना तो किसी ने कभी देखा है और फ्यूचर में भी ऐसा कुछ ट्राई करना बहुत मुश्किल होगा। इतना कॉन्फिडेंस के साथ मैं ये सब इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि फिल्म से रिलेटेड एक नया मेकिंग वीडियो बाहर आया है, ऐसा कॉन्टेक्ट जिसके लिए इंडियन सिनेमा नॉट रेडी है।
सर सबसे बड़ी शिकायत जनरल ऑडियंस को प्रभास मूवीज के साथ ये होती है कि उनमें एक्शन, मारधाड़ के अलावा एक दमदार कहानी मिसिंग रह जाती है। तो भैया कल्कि आपका सारा गुस्सा छूमंतर करने वाली है, क्योंकि फिल्म का सब्जेक्ट बेस्ड होने वाला है अपने हिस्ट्री के चैप्टर महाभारत के ऊपर। और सबसे बेस्ट काम तो इस फिल्म के मेकर्स ने किया है, वो ये कि फिल्म सिर्फ इंडिया नहीं इंटरनेशनल अड़तीस लैंग्वेज में रिलीज हो सकती है। पूरी दुनिया अब महाभारत पढ़ेगी। हाँ तो एकदम फ्रेश न्यूज़ ये है कि कल माने येस्टरडे फिल्म के डायरेक्टर का एक छोटा सा इंटरेक्शन हुआ। आईआईटी मुंबई के स्टूडेंट्स के साथ पूरा इंटरव्यू क्लियरली सुनने के बाद ये समझ आ गया मुझे नाग अश्विन का विजन एकदम क्लियर है सर। वो जानते हैं कि उनको क्या बनाना है, कैसे बनाना है। साहो के टाइम इसका ठीक उल्टा बजट था, सब्जेक्ट था, प्रभास का स्टारडम था, लेकिन विजन एकदम जीरो। इसलिए फिल्म खिचड़ी बन गई, लोग समझ ही नहीं पाए उन्होंने देखा क्या। बट कल्कि का नाम सुनकर शायद आपको ऑलरेडी पहले से आइडिया लग गया होगा। प्रभास का कैरेक्टर लॉर्ड विष्णु के दसवें अवतार भगवान कल्कि से इंस्पायर्ड होने वाला है। नहीं, ये फोटो दिमाग में रिपीट करके घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। सलार में प्रभास का स्क्रीन प्रेजेंस गॉडली था, बॉस थिएटर ऑन फायर थे सर। अब बस सही से लॉर्ड विष्णु के अवतार में प्रभास के लुक को फिट करना है।